है आप सभी का हमारे YouTube channel पर, जिसका नाम है Saurav Classes. इतिहासकारों की श्रृंखला के अंतर्गत आज मैं कौशाम्बी के योगदान को लेकर उपस्थित हुआ हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। आधुनिक इतिहासकार में दामोदर धर्मानंद कौशाम्बी का नाम काफ़ी महत्वपूर्ण है। इन्होंने पाश्चात्य परंपरा का अनुसरण करके इतिहास की रचना की। इसके लेखनों में सार्वभौमत्व और विश्व बंधुत्व की झलकियाँ मिलती हैं। इनका अपना अलग इतिहास चिंतन है। इन्होंने अपने वर्णन को तर्क, निष्कर्ष एवं समालोचना के आधार पर व्याख्यान दिया है। दामोदर धर्मानंद कौशाम्बी का जन्म 1907 में गोवा में हुआ था। उनके पिता धर्मानंद कौशाम्बी एक बौद्ध विद्वान थे। D.D. Kausambi की प्रारंभिक शिक्षा अपने ही देश में हुई। उन्होंने उच्च शिक्षण विदेशों से शिक्षा विदेशों से हासिल की। उन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय से गणित, इतिहास और भाषा में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। 1920 में स्वदेश लौटने पर उन्होंने सर्वप्रथम बनारस हिंदू विश्वविद्यालय और बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया। कौशाम्बी ने अध्यापन कार्य के साथ साथ कई विषयों का अध्ययन मनन भी किया। उन्होंने अपनी साधना से विश्व जगत को एक नवीन विचार दिया, जिससे इतिहास लेखन को एक नई दिशा प्राप्त हुई। डॉक्टर कौशाम्बी यूं तो गणित एवं अनुवांशिकी के विद्वान थे, तथापि इतिहास, संस्कृति, पुरातत्व, नृत्य विज्ञान, मुद्राशास्त्र, अभिलेख तथा ज्ञान के विभिन्न अनुशासनों एवं भाषाओं के भी ज्ञाता थे। उनकी विद्वता काव्य एवं साहित्य की विभिन्न विधाओं में भी पहुंची हुई थी। इस तरह उनके पास एक ऐसा व्यक्तित्व था जिसमें वैज्ञानिक एवं साहित्यिक, सांस्कृतिक, ऐतिहासिक ज्ञान के साथ ही समाविष्ट था। उनकी विभिन्न विषयों की रचनाओं को देखने से इस बात का सहज ही स्पष्ट हो जाती है। डॉक्टर कौशाम्बी की महत्वपूर्ण कृतियां इस प्रकार हैं: introduction to the study of Indian history, culture and civilization of assistant assistant Indian in historical out time, myth and reality in Indian history. उक्त दोनों ग्रंथों में प्राचीन भारतीय इतिहास एवं संस्कृति के संबद्ध शोध पत्र द्वारा विभिन्न आयामों की भौतिक व्याख्या की गई। तीसरी कृति भारतीय इतिहास के मिथकों को पृथक करती हुई वस्तुगत इतिहास प्रस्तुत करती है। उन्होंने भर्तृहरि के काव्य एवं प्राचीन सुभाषित रत्नाकोश का संपादन भी किया। माइक्रोलिथ और मेगालिथ का संग्रह करके और खोज करके उन्होंने प्रागैतिहासिकता के क्षेत्र में एक विशिष्ट योगदान दिया। उनका स्टेट्स ऑफ इंडियन हिस्ट्री नामक शोध पत्र काफ़ी महत्वपूर्ण है। कौशाम्बी का इतिहास दर्शन।
कौशाम्बी ने अपने स्वाध्याय, परिश्रम एवं वैज्ञानिक विश्लेषण पद्धति से इतिहास को, इतिहास के नए संदर्भों और विज्ञान के भौतिक आधारों के माध्यम से समझा। इतिहास दर्शन एवं इतिहास लेखन तो उनके एक मौलिक एवं पृथक अवदान था। उन्होंने भारतीय इतिहास के परंपरागत अध्ययन की दृष्टि का खंडन एवं भौतिकवादी दृष्टि का मंडन किया। इतिहास के विषय में वह लिखते हैं, उत्पादन के साधनों एवं संबंधों में उत्तरोत्तर परिवर्तन का तिथि क्रमानुसार प्रस्तुतिकरण ही इतिहास है। उनका मत है कि किसी प्रकार का व्यक्तिगत उपाख्यान एवं प्रशस्तियां केवल एक भारतीय रेलवे टाइम टेबल अथवा स्वच्छंदतावादी उपन्यास की भांति नहीं है और न तो इतिहास की इस प्रकार व्याख्या ही उचित है। इतिहास की व्याख्या के महत्व पर उनका मत है कि अधिक महत्वपूर्ण यह नहीं कि कौन राजा था अथवा किसी क्षेत्र में कोई शासक था या नहीं, परंतु महत्वपूर्ण यह है कि किसी क्षेत्र में रहने वाली जनता द्वारा किसी भारी या हल्के हल का प्रयोग उस समय किया जाता था या नहीं। शासन परिवर्तनों का अध्ययन इस दृष्टि, दृष्टि से अधिक महत्वपूर्ण है कि वे उत्पादन के आधारों में शक्तिशाली परिवर्तनों को कितनी प्रक-, कितनी गति प्रदान कर सके। ऐतिहासिक व्याख्या के संबंध में उनका कहना था, ऐतिहासिक अध्ययन की यह पुष्टि होनी चाहिए कि संस्कृति महत्वपूर्ण जनता के जीवन मार्ग को मार्ग का तत्व है या मात्र बौद्धिक और आध्यात्मिक मूल्यों की व्याख्या नहीं है। इतिहास की मार्क्सवादी व्याख्या में कौशाम्बी ने कभी भी मार्क्स और एंगल्स के कठोर ढांचे में पूर्णतः अपने को बांधे नहीं रखा। उनका मानना था कि भारतीय इतिहास इस मार्क्सवादी ढांचे में ठीक नहीं बैठता। उनका ऐतिहासिक काल निर्धारण अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्वरूप रखता है और वह निम्नलिखित है। पहला, नगरीय स्थिर सिंधु घाटी संस्कृति 3000 से 1500 बीसी। दूसरा है आर्यीकरण अर्थात उत्तरकालीन कांस्य तथा प्रारंभिक लौह युग कृषि पशुचरण संगठन की द्विजातीय पद्धति पर चार जातियों में विकास 800 बीसी। तीसरा है गंगा घाटी के घने जंगलों को शूद्र श्रम के माध्यम से साफ और आवास स्थापित करना मगध साम्राज्य के उद्भव तक 500 से लेकर 250 बीसी। चौथा है आदिम प्रकार का सामंतवाद जिसमें संपूर्ण मध्य प्रदेश में कृषि तथा व्यापार का विकास और कृषि के साथ व्यक्तिगत संपत्ति का विकास 400 एडी के पूर्व। पांचवा है उत्तरकालीन गुप्त में विशुद्ध सामंतवाद का प्रारंभ और मुस्लिम वंश तथा सेना का प्रवेश 1200 एडी के बाद। और छठा है आधुनिक पूंजीवाद तथा नए स्वदेशी बुजुर्वा शासन का आरंभ। यह विभाजन कौशाम्बी ने अपने मार्क्सवादी सिद्धांतों के परिप्रेक्ष्य में उत्पादन, उत्पादन के संसाधनों और संबंधों की दृष्टि में रखकर किया है। कृषि, व्यापार, दास, सामंतवाद, व्यक्ति, व्यक्तिगत संपत्ति और पूंजीवाद के क्रमशः विकास के आधार पर ही यह विभाजन वैज्ञानिक माना गया है। किंतु इस विभाजन में एक त्रुटि यह है कि किसी संस्कृति के विकास में अनेक आधार और प्रेरणाएं होती हैं, जिनकी ओर कौशाम्बी ध्यान कौशाम्बी का ध्यान नहीं गया है। यही नहीं, उन्होंने इतिहास के जिस पुनर्निर्माण का प्रयास किया है वह भी अत्यंत विकट ही है। इतिहास के पुनर्रचना उत्पन्न कठिनाइयों की अनुभूति करते हुए वे बतलाते हैं कि भारतीय इतिहास लिखित सामग्री नहीं है, जिससे वास्तविक इतिहास का ज्ञान नृतत्व विज्ञान से ही संभव है, जो भाषिक संरचना के आधार पर इतिहास अध्ययन की गुत्थियों से इतिहासकार को सुरक्षा प्रदान करता है। पुरातत्व संबंधी लिखित विवरणों की पुष्टि होती है। पुरातत्व से लिखित संबंधी विवरणों की पुष्टि होती है। कौशाम्बी ने ये इसे इतिहास के अध्ययन की समन्वित पद्धति बताया है। डॉक्टर कौशाम्बी ने भारतीय इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या भी अपने ढंग से की है। उनकी मान्यता है कि प्रागैतिहासिक सभ्यता के के विकास, नगरों के विकास मुख्यतः नदी तटों पर इसीलिए हुआ क्योंकि नदियों से भोजन तथा मछली और पीने का जल निःशुल्क प्राप्त थे। साथ ही साथ उनसे सिंचाई, आवागमन, स्नान आदि जैसी आवश्यकताएं पूरी होती थी। इन विचारधाराओं से सभी सहमत नहीं हैं। लोगों ने कौशाम्बी के इस विचार को तो सर्वथा प्रमाण प्रमाणहीन बतलाया है कि आंतरिक आर्थिक वितरण का नियंत्रण बड़े मंदिरों एवं पुरोहितों द्वारा किया जाता था। सिंधु सभ्यता में मंदिरों के स्पष्ट प्रमाण नहीं मिलते, जबकि मेसोपोटामिया में त्रिगु त्रिगुरट, जिसको जिगुरत भी कहते हैं, में प्रचलित पुरोहित के आर्थिक नियंत्रण में के सातत्व से उक्त बातों का उल्लेख किया गया है। उनके अनुसार आर्य बाह्य आगंतुक सिंधु सभ्यता के विनाशक, पशुचारक, घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। उनकी अर्थव्यवस्था का स्वरूप ग्रामीण सा था। वे युद्ध हेतु अश्व, रथ एवं भार वहन हेतु बैलगाड़ी का प्रयोग करते थे। अनार्यों से को मिलने से अनार्यों को मिलाने की उनकी प्रवृत्ति को उनका मौलिक आविष्कार कहा जा सकता है। उन्होंने धर्म युद्धों के साथ ही उत्पादन शक्ति पर भी प्रभाव कर लिया था। धार्मिक तथा याज्ञिक क्रियाओं पर एकाधिकृत वर्ग ही ब्राह्मण कहा गया। जिनसे सेवाएं ली गई उन्हें शूद्र कहा गया। वे ही दास कहे गए जो कि गृह सेवक के रूप में तो अवश्य थे, परंतु उनका क्रय विक्रय नहीं होता था। इस तरह दासता और शूद्रत्व में अंतर करते हुए डॉक्टर कौशाम्बी ने बताया कि भारत में दासता का विकास का निषेध शूद्र जाति के निर्माण की प्रक्रिया ने किया। डॉक्टर कौशाम्बी की भौतिकवादी व्याख्या यह मानती है कि समाज का विकास आर्थिक प्रश्न चिन्हों को लेकर हुआ है। काम लिए जाने के आधार पर शूद्र दास स्वामी ब्राह्मण वर्ग पद्धति विकास विकसित हुई। धर्म कर्म एवं कृषि कर्म में कर्ता निर्धारित हुए। वैयक्तिक कार्यकुशलता एवं क्षमता में परिवर्तन एवं विस्तार हुआ। समाज पशुचारण करता हुआ कृषि उद्योग व्यापार की स्थिति को प्राप्त हुआ। धातु प्रयोग के साथ ही ट्राइबल समाज नए धर्मों, सिद्धांतों और दर्शनों के विकसित होने से सभ्यता की तरफ उन्मुख हुआ। वैसे समय में धर्म को राजकीय संरक्षण प्राप्त हुआ और फिर एक विस्तृत राज्य की लालसा लोगों के मन में हुई। महाजनपदों का निर्माण इसी लालसा के अधीन हुआ था। मूल्यांकन में इवैल्यूएशन देखते हैं। इस प्रकार डॉक्टर धर्मानंद कौशाम्बी की जीवनी, कृतियों एवं उनके दर्शन के वृहद अवलोकन के पश्चात जब हम उनका मूल्यांकन करते हैं तो पाते हैं कि कौशाम्बी के इतिहास एवं दर्शन उत्पादन प्रक्रिया के प्राविधिक परिवर्तनों पर आधारित है। उन्होंने भक्ति तथा अन्य धार्मिक समुदाय के सामाजिक पृष्ठभूमि की जो समाजशास्त्रीय वैज्ञानिक व्यवस्था की है, वह भौतिक धरातल पर एक नया दृष्टिकोण अवश्य प्रस्तुत करती है, पर मार्क्सवाद की परिधि से दूर नृतत्व शास्त्र पर आधारित है। उनके अनुसार संस्कृति की प्रक्रिया एक समन्वित प्रक्रिया है, अतः भारतीय इतिहास का काल विभाजन केवल उपकरण आदि पर आधारित नहीं हो सकता। किंतु यह व्याख्या आलोचना की परिधि में आने से बच नहीं सकी है। उदाहरण के लिए यदि कौशाम्बी के गीता दर्शन को ले तो पाएंगे कि वे उसके कर्मवाद और अवतारवाद की ऐतिहासिक व्याख्या को भौतिक धरातल में उतारने में असफल रहे हैं। फिर भी इतिहास लेखन में उनके योगदानों को हम मौलिक एवं वैज्ञानिक अवश्य कह सकते हैं। इतिहास लेखन में वे ना तो प्रतिबद्ध रह पाए और ना ही उन्होंने कहीं पक्षपात किया। यह उनकी अलौकिकता है। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।